हाई प्रैंस इस प्रोफिसर कार्टिक त्रियोदी वाचिंग में यूदू चानल आज हम जो बच्छों देख रहे हुआ है एपिसोड नमबर 24 देख रहे हैं उसके अंदर हम देखने जा रहे है और और रेट ट्रांसफर कोपिशन ठीक है तो हमने हैं पढ़ाय हुआ है और र को पहले भी समझा है कि जब भी medium of heat transfer एक नहीं होगा वो एक से ज्यादा होगा यानि सिर्फ conduction से heat transfer नहीं होती होगी लेकिन convection भी involved होगा तो heat transfer होगा वो convection plus conduction दोनों का combination होगा तो जब यह दोनों चीद का combination होगा तो समझ लो कि यह overall heat transfer coefficient वहाँ पे काम में लगेगा तो जब भी heat transfer coefficient आपको बुला रहा है तो समझ लो कि medium of heat transfer should be more than one ठीक है? conduction भी होगा और convection भी involved होगा ठीक है? यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही है यहाँ आप आप देख रहे हो metal wall है यह जो है metal wall है जहाँ पर एक side पर temperature T1 है दूसरे side temperature T1 है दूसरे side temperature T1 है यह जो dash वाली आपको vertical line दिख रहे ह यहाँ पे hot fluid है इसके बाज है और इसके बाज जो है वो cold fluid है ठीक है यहाँ पर सबसे ज़दा temperature फ creator T1 हो ए तो ह्मारो रहे कुंसा heat transfer होगा? convection, ठीक है? फिर ये T1 से T2, तो एक ही चीज़ की दो side, तो ये होगा conduction, और T2 से TCF होगा, वो क्या होगा? convection, ठीक है? तो ये convection है, conduction है, convection है, इस तरीके से heat transfer होगा, ठीक है, बच्चो? अब भी आ राजूमींगे, तो whatever the heat transfer happen between the THF and T1, the same amount of the heat is transferred between T1 and T2, and the same amount of heat will be transferred from T2 to TCF, ठीक है? तो तीनों के लिए Q value भी is same, ठीक है? अब Q ये ये लिगाए हैं, तो ये ये जो बच्चो लगा, वो convection ही transfer है, DHF से T1, तो हम जानते convection के लिए जो equation आता है, वो होता है Q is equal to H and delta T, ठीक है? convection के लिए आप ही transfer इस तरीके से लिख सकते है, H and delta T, तो H, पर H अब इसलिए लिखा, क्योंकि है hot food का convective transfer coefficient है, H को बोला जाता है convective transfer coefficient, into A ये आप, into temperature difference, तो बढ़ा माइनस छोटा है, DHF माइनस T1, is equal to 1 से 2, तो यहां क्कोंसा है? ये conduction है, तो यहां पर conduction का इस प्रसन लगाना, किसका प्लैन ओल का? तो K into A into T1 minus T2 upon L, ठीक है? उसी तरीके से यहां पर लगाएगे T1 minus T2 upon L, ठीक है? तो Q is equal to H A, cold food का convective transfer coefficient into A into temperature difference T2 minus T2, ठीक है? अब यहां पर देखो के बच्चो, एरिया सभी के लिए सिम रहा है, तो यहां पर बहुत सारे बच्चे मिश्टेक करते हैं, देखो बच्चो, एरिया किस तरीके से होगा? एरिया जो होगा, वो perpendicular होगा, ठीक है? इस तरीके से जो heat होगी, आपको मैं समझाता हूँ कुछ इस तरीके से, एरिया कौन सा लेना होता है? इस तरीके से wall है, तो इस तरीके से heat हैगी, तो आपका जो area होगा, इस तरीके से होगा, ठीक है? composite wall में भी बहुत सारे बच्चे मिश्टेक करते हैं, एरिया जो होता है, बच्चो हो, heat transfer जहां से होती है, उसका perpendicular area लेना होता है, तो यह हो जाएगा, ठीक है? समझ में आ गया है, चलो बच्चों, अब क्या आदर हैंगे? इस दोनों को equate करो, ठीक है? यहाँ पर T1-T1 को subject बनाओ, तो आपको यह equation मिलेगा, तो यह दोनों को equate करो, T1-T2 को subject बनाओ, आपको यह equation मिलेगा, यह और इसको, आप subject, यह दोनों को equate करो, T2-Tc, आपको subject बनाओ, तो यह मिलेगा आज़ो, आपको यह equation होगा, ठीक है? तो इसको 1, 2, 3 करो, अब जिसकरी कैसे हमने, अभी जो composite में बढ़े थे, उसी तरीके से मैं अथरोलोजी होगी, इस तीनों का आप adding दर, adding 1 plus 2 plus 3, ठीक है? इस सबको add दर होगे, बच्चो तो T1-T1 cancel, T2-T2 cancel हो जाएगा, जो बचे का होगा, THM-TCF तो मैंने यहाँ पर लिखा होगा, ठीक है? यहाँ पर क्या निकलेगा, बच्चो Q, A, Q और A सब में, जीको यह Q और A, और Q और A को सब में से कॉमा निकाल दो, तो आपको इस तरीके से इक्वेशन मलेगा, जिसको नहीं समझ में आ रहा है, मैंने एक्स्टेप यहाँ पर निकाल दिया है, अब क्या कर सेक्ट हो, इन त बच्चो में जो पता है कि जब भी convection और conduction दोनों साथ में हो, तो मैं एक चीज़, A, P लिख सकता हूं, Q is equal to U A, delta T, हमने एक्सें जार में पढ़ा हो, जो मैंने episode अप्लोड करे हुए, तो जब भी convection और conduction दोनों का mixing हो, तो हम Q is equal to U A, delta T, भी लिख सकते, एक हमारे heat transfer का यह भ बच्चो, तो यहां से area area will be cancelled, delta T, delta T will be cancelled, so can I say U is equal to 1 upon this, so I can write U is equal to 1 upon this, तो यह बच्चो हुआ, आपका overall heat transfer coefficient, इसका symbol होता है U, समझ में आगा है, तो जब भी एक medium से ज्यादा heat transfer होगा, यानि it is combination of convection, conduction, ठीक है, तो आप overall heat transfer coefficient को ध्यान में लेंगे, और वीडियो अगर आया तो इसको subscribe और शेयर करे, have a nice day, बापाई